नमस्कार लर्नर्स, मैं डॉक्टर अलका राय, उप पुस्तकालय अध्यक्ष, डॉक्टर बी आर अंबेडकर विश्वविद्यालय एनआईएस स्टूडियो में आपका स्वागत करती हूँ। आज का हमारा दूसरा सत्र पुस्तकालय सामग्री का व्यवस्थापन पे हम शुरू करेंगे। पिछले सत्र में हमने सीखा कि पुस्तकालय सामग्री के व्यवस्थापन का क्या इम्पोर्टेंस है, क्या उसका महत्व है और किस किस तरह के मटेरियल लाइब्रेरी में पाए जाते हैं। हमने प्रिंट मटेरियल्स के बारे में डिटेल में बात की। अब इस सत्र में हम लोग नॉन प्रिंट मटेरियल क्या होता है, उसको कैसे ऑर्गेनाइज किया जाता है, उसके बारे में बातचीत करेंगे। नॉन प्रिंट मटेरियल्स क्या है? कोई भी अमुद्रित सामग्री जो कि नॉन प्रिंट प्रिंट फॉर्म में नहीं है, के अंतर्गत मुद्रित रूप को छोड़कर अन्य किसी भी रूप में उपलब्ध सभी प्रकार की सामग्री आती है। उपभोक्ता और अमुद्रित सामग्री के बीच में एक मशीनी माध्यम की सहायता अनिवार्य होती है। इसका मतलब है कि अगर कोई भी लाइब्रेरी मटेरियल जो कि प्रिंट फॉर्म में नहीं है, यानी कि वो फिजिकल फॉर्म में नहीं है, वो किसी भी ऑडियो विजुअल है या पिक्चर है, इमेज है, किसी भी इस तरह के फॉर्म में है जिसमें कि एक स्टोरेज है या किसी हमको ऐसे मशीनी माध्यम की आवश्यकता होती है उसको एक्सेस करने के लिए, उसको यूज करने के लिए, उसको देखने के लिए कि उसमें क्या इन्फॉर्मेशन है, चाहे वो ऑडियो विजुअल है या चलचित्र यानी मोशन पिक्चर्स है, इस तरह के जितने भी नॉन प्रिंट मटेरियल्स हैं उनको कहा जाता है कि वो मशीनी माध्यम की सहायता से ही उनको हम उपयोग में ला सकते हैं। अगर अमुद्रित यानी types of non print material की हम बात करें तो दृश्य श्रव्य सामग्री यानी audio visual material, audio visual जैसे कि नाम से ही कि जिसमें हमको अपने कान और आँख सेंस ऑर्गन्स का इस्तेमाल करना है कि आँख और कान का, जिसको हम देख सकें और जिसको हम सुन सकें, क्योंकि किताबों को हम पढ़ते हैं या मैगजीन्स को हम पढ़ते हैं, लेकिन इसमें हम देखने और सुनने का काम जो हमारा वो ऑडियो विजुअल मटेरियल्स होता है। फिर इलेक्ट्रॉनिक सामग्री या ई संसाधन जिसको electronic materials and e resources बोला जाता है। और अभी आज के दौर में जबकि पूरा डिजिटल रिवॉल्यूशन का टाइम है, हम सारी लाइब्रेरी जितनी भी पूरी दुनिया भर की हैं उनके पास ई संसाधन का एक बहुत बड़ा स्रोत है, सोर्स है, उनके पास बहुत बड़ा कलेक्शन है। क्योंकि स्पेशली जब लॉकडाउन के बाद जब कोविड का प्रकोप आया तो उस टाइम इसकी इम्पोर्टेंस और डिमांड ज़्यादा बढ़ गई। जितने भी ई रिसोर्सेज थे, चाहे वो ई बुक्स हो या ई न्यूज़पेपर, मैगजीन, सबका। तो आ, किसी भी लाइब्रेरी में हमारे पास दोनों तरह के मटेरियल होते हैं, चाहे वो प्रिंट हो या नॉन प्रिंट मटेरियल हो। तो उसमें भी नॉन प्रिंट में भी हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक जो सामग्री है यानी ई रिसोर्सेज है उनका कलेक्शन काफ़ी बड़ा अब होता जा रहा है।
अगर ऑडियो विजुअल मटेरियल्स की बात करें तो दृश्य श्रव्य सामग्री एक ऐसा सजातीय पद है जिसमें संग्रहण यानी स्टोरेज और संप्रेषण माध्यमों यानी ट्रांसमिशन मीडिया में संकलित सूचना समूह को इंगित किया जाता है। इनमें पाठ्य सामग्री के साथ बिंब चित्र और ध्वनि चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। अगर सीधे सरल शब्दों में कहा जाए तो दृश्य जो ऑडियो विजुअल मटेरियल है वो ऐसा है कि जिसमें हम स्टोरेज, जैसे आप डीवीडी, सीडीज, कैसेट्स, ये सब में इसमें हम स्टोर करते हैं और इसके चलाने के लिए हमें किसी माध्यम यानी कि किसी या तो टेप रिकॉर्डर या कोई प्रोजेक्टर जिसकी मदद से हम इसको चलाते हैं और उसका उपयोग किया जाता है। इन पाठ्य सामग्री के साथ बिंब चित्र यानी इमेज भी है, साउंड का भी प्रयोग किया जाता है। जैसे बहुत सारे लेक्चर्स हैं किसी के तो उसमें रिकॉर्डेड होते थे। आजकल हम लोग वर्चुअल यानी क्लाउड पे सेव कर ले रहे हैं, वेब पे सब कुछ है। तो एक तरह से अभी भी कुछ लाइब्रेरीज़ हैं जो पुरानी हम कह सकते हैं कि जिनके पास अभी भी ऑडियो विजुअल मटेरियल जैसे कि सीडी, डीवीडीज़ और तरह तरह के जो माइक्रोफॉर्म्स वगैरह अभी भी मिलेंगे। लेकिन आज के समय में मोस्टली लोग इसको या तो क्लाउड पे कर रहे हैं या स्पेस जो साइबर स्पेस उसमें यूज करके या वेब पे इंटरनेट के माध्यम से इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर आ, हम बात करते हैं कि दृश्य सब सामग्री में कितने प्रकार क्या क्या संसाधन होते हैं जो सम्मिलित होते हैं, तो ऑडियो कैसेट्स आज से 10-15 साल तक ऑडियो कैसेट्स का बहुत ज़्यादा उपयोग किया जाता था, जिसमें एक कैसेट होता था जिस पे रिकॉर्डिंग होती थी, उसमें ऑडियो होता था और एक टेप रिकॉर्डर में हम उसको चला के जो भी सुनना होता था, चाहे म्यूज़िक है या कोई लेसन है, किसी का लेक्चर है, तो वो आप सुन सकते थे। लेकिन अब इसका प्रचलन धीरे धीरे बंद हो गया है, क्योंकि अब हमारे पास ये वेब पे या हमारे क्लाउड स्टोरेज में ये सारा कुछ अवेलेबल रहता है, जिसको हम, हम आजकल आप देखते होंगे ब्लूटूथ है, तो आप इंटरनेट से ही ब्लूटूथ को कनेक्ट करके आप कोई भी चीज़ कहीं भी सुन सकते हैं। बट एक नए माध्यम यानी इंटरनेट का इस्तेमाल अब हमारे पास ज़्यादा बढ़ गया है। ऐसे ही वीडियो टेप्स होते थे जिनमें कि वीडियो रिकॉर्डिंग होती थी। पहले आप जो शादियां भी होती थी उनके एक वीडियो टेप्स बनते थे जिनको फिर उसको चलाने के लिए वीसीडी प्लेयर होता था। तो इस तरह से वीडियो टेप्स, फिर चलचित्र, मोशन पिक्चर, ये प्रोजेक्टर पे फिल्में दिखाई जाती थी जिनमें कि आपके क्लास की रिकॉर्डिंग है या किसी भी तरह के लेक्चर या मूवीज़ या जो भी हर तरह की इंफॉर्मेशन आपको इस माध्यम से। स्लाइड्स होते थे वो भी प्रोजेक्टर पे दिखाए जाते थे जिस पे छोटी साइज़ के स्लाइड्स होती हैं जिनको प्ले किया जाता था और देखते थे। ऐसे ही माइक्रो फॉर्म्स हैं जिनमें कि जो भी पिक्चर्स हैं, जो फ़ोटोज़ हैं, उनको कंप्रेस करके छोटे फॉर्म में लाके उनको भी चलाने के लिए एक रीडर उस होता था जिस पे चलाते थे। फिर सी डी रोम्स आप सब लोगों ने देखा होगा, चाहे डीवीडीज़, लेकिन अब इनका भी प्रचलन एक तरह से धीरे धीरे कम होता जा रहा है। फिर फोटोग्राफ्स हैं, जो इमेजेस हैं, फोटोग्राफ्स हैं, तो ये सारे जो जितने भी ये संसाधन हैं या ऑडियो विजुअल मटेरियल्स के अंतर्गत आते हैं। अब हम इलेक्ट्रॉनिक सामग्री यानी ई संसाधन की बात करते हैं, ई रिसोर्सेज की। कोई भी सामग्री जो इलेक्ट्रॉनिक माध्यम के द्वारा प्राप्त होती है ई संसाधन यानी ई रिसोर्सेज कहलाती है। अतः यह पुस्तकालय में इलेक्ट्रॉनिक अथवा ई फॉर्मेट में उपलब्ध वे संसाधन संसाधन हैं जिन्हें स्थानीय रूप में अथवा इंटरनेट के द्वारा उपयोग में लाया जा सकता है। अब ई बुक्स आप सब लोगों ने देखा होगा, या ई डेटाबेस है, कैटलॉग है, जो आपकी जैसे उदाहरण के तौर पे देखिए, जैसे अगर आप एनआईओएस की लाइब्रेरी देखते हैं, इनका अपना एक कैटलॉग डेटाबेस होगा जिसमें इनकी कितनी किताबें जो हैं वो आप क्लाउड के through web OPAC, online public access catalogue जिसको बोलते हैं, उसके माध्यम से आप चेक कर सकते हैं कि लाइब्रेरी में कौन-कौन सी प्रिंट किताबें हैं जिनको आप ले सकते हैं। तो ऐसे ही इलेक्ट्रॉनिक, इसमें आपको इंटरनेट का एक माध्यम है जिसके यूज़ करके ही आप इलेक्ट्रॉनिक जितने भी रिसोर्सेज हैं आप उनको यूज कर सकते हैं। ई संसाधनों में भी निम्नलिखित संसाधन सम्मिलित हैं, जैसे कि ई बुक्स, जैसे प्रिंट बुक है वैसे ही ई बुक्स होती है, वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में है। उसको अगर आप डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ पे या एचटीएमएल फॉर्मेट पे, आप उसके वेबसाइट पे या अपने क्लाउड स्टोरेज में आपको ये मिलेगा और इसको आप पढ़ सकते हैं। इनके कैरेक्टर में कोई जो प्रिंट बुक को जैसे हमने बताया उससे इसमें कोई फ़र्क नहीं होता है, बस इनका फॉर्मेट अलग होता है। यह इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में है जिसको एक्सेस करने के लिए कम से कम एक स्मार्ट डिवाइस मिनिमम, मतलब मोबाइल या लैपटॉप, डेस्कटॉप और विथ इंटरनेट की एक इंटरनेट की भी आवश्यकता होती है। अगर हम डाउनलोड कर लेंगे तो उसको हम ऑफलाइन भी पढ़ा जा सकता है ई बुक्स को। ऐसे ही ई जर्नल्स हैं, इनका भी ई जर्नल्स में भी ये इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में, प्रिंट फॉर्म में भी ई जर्नल्स होते हैं। तो जो ई जर्नल्स इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में होते हैं उनको ई जर्नल्स कहा जाता है, जिसके आर्टिकल आप ऑनलाइन इंटरनेट के माध्यम से आप उसको एक्सेस या पढ़ सकते हैं। ई डेटाबेस, जैसे मैंने अभी उदाहरण दिया, क्लाउड बेस्ड जो आपका वेब ओपेक है, तो उसके माध्यम से आप एनआईओएस की वेबसाइट्स पे जाके उनके जो डेटाबेस है उसको चेक कर सकते हैं, उनका क्या-क्या रिसोर्सेज हैं। इसमें मैं एक और उदाहरण देना चाहूँगी कि जो डेटाबेस है, जैसे ई जर्नल, एक इंडिविजुअल जर्नल है तो ई जर्नल हो गया, या ई ई बुक्स है, बट किसी जैसे पब्लिशर का पूरा कलेक्शन है बुक्स का, या कोई एग्रीगेटर के माध्यम से हम कोई कलेक्शन लेते हैं बुक्स का, ई बुक्स का, तो वो डेटाबेस हो गया जहाँ पे कि बहुत सारी किताबें हैं या बहुत सारे जर्नल्स हैं। तो उसमें जैसे सेज का डेटाबेस है, टेलर एंड फ्रांसिस है, इस तरह के बहुत सारे नामी गिरामी डेटाबेसेस हैं जहाँ पे एजुकेशन के क्षेत्र में लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। बहुत सारे एग्रीगेटर डेटाबेस भी होते हैं, जैसे कि जैसे पब्लिशर है, एक पब्लिशर का आपने टेलर एंड फ्रांसिस का लिया, लेकिन अगर एग्रीगेटर डेटाबेस लेते हैं तो आपको वहाँ पे सारे पब्लिशर्स का रिसोर्सेज आपको एक प्लेटफॉर्म पे मिल जाता है।
ऐसे ही ई मैगजीन है, खासकर जब कोविड के बाद से इन सारे e magazines, e books, e journals, e new newspaper सबकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई, क्योंकि लोग अपने घरों से सब एक्सेस चाहते थे, लाइब्रेरी बंद थी तो लोगों के पास दूसरा कोई माध्यम नहीं था इन सारी चीज़ों को एक्सेस करने के लिए, तो उन्होंने ई ई जितने भी इलेक्ट्रॉनिक मटेरियल थी उनकी डिमांड बढ़ी। तो वैसे ही ई मैगजीन भी सेम उसी तरह से होता है, बट इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में होता है। ई ऑडियो, जैसे अभी हम बात कर रहे थे जैसे कैसेट, ऑडियो कैसेट्स की, तो ई ऑडियो में होता है कि वो आपके क्लाउड पे, इंटरनेट पे, वेब पे आपको जो ऑडियो मिल जाएगा। जो गाने हम सुनते हैं, बहुत सारे चैनल हैं, चाहे आप स्पॉटिफाई की बात करें, एप्पल म्यूज़िक या गूगल, बहुत सारे यूट्यूब पे भी आप गाने सुन सकते हैं। तो उस तरह के जितने भी ऑडियो हैं वो ई जो कि वेब पे हैं, वेब बेस्ड हैं और जिनको इंटरनेट के माध्यम से हम इस्तेमाल करते हैं, वो ई ऑडियो है। डिजिटल लाइब्रेरी प्रोजेक्ट, सब आप सबको डिजिटल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया एक प्रोजेक्ट है जिसपे मिलियन मतलब कई करोड़ किताबें वहाँ पे अवेलेबल हैं जिनकी आपको इन्फॉर्मेशन आप ऑनलाइन एक्सेस कर सकते हैं। और उसके अलावा जैसे DOW's directory of open access journals हैं, directory of open access books है, ये भी एक बहुत अच्छा कलेक्शन है जो कि फ्री में उपलब्ध है सबके लिए, कोई भी उसको ओपन एक्सेस है तो कोई भी उसको इस्तेमाल कर सकता है इस तरह के रिसोर्सेज को। ई एग्जीबिशंस, आजकल ई एग्जीबिशंस का भी है कि जिसमें वर्चुअल एग्जीबिशन जिसको कहते हैं या ऑनलाइन एग्जीबिशन करते हैं कि आपका पूरा एग्जीबिशन जो पहले फिजिकल उसमें होता था कि किसी कमरे में या किसी हॉल में या कहीं भी हम लॉन में कोई एग्जीबिशन लगाते थे, अब उस तरह के एग्जीबिशन ऑनलाइन वर्चुअल फॉर्मेट में जिसमें लोग ऑनलाइन ज्वाइन करके उसको देख सकते हैं। And e news letters, news letter जो प्रिंट फॉर्म में आता था अब वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में, जिनको कि आप एक्सेस कर सकते हैं इंटरनेट के माध्यम से। ई कॉन्फ्रेंस प्रोसीडिंग्स, अब कोई भी जैसे कॉन्फ्रेंस बहुत सारे होते रहते हैं दुनिया में, तो नेशनल, इंटरनेशनल या स्टेट लेवल कॉन्फ्रेंस होती है, उसमें बहुत सारे रिसर्चर्स अपना आर्टिकल, अपना रिसर्च पेपर उसमें सबमिट करते हैं और जो लोग सिलेक्ट जिनका हो जाता है उसको पब्लिश किया जाता है, तो वो ई कॉन्फ्रेंस प्रोसीडिंग्स उसको कहते हैं। वो प्रिंट में भी होती है और इलेक्ट्रॉनिक में। अगर वो ऑनलाइन है तो वो किसी लिंक के थ्रू अवेलेबल होगी वेब पे, जिस पे आप क्लिक करेंगे तो आपको पूरी प्रोसीडिंग उपलब्ध हो जाती है, जिसको डाउनलोड भी किया जा सकता है या ऑनलाइन भी रीडिंग की जा सकती है। अदर उसके अलावा जितने भी प्रिंट और नॉन प्रिंट मटेरियल के अलावा कुछ और भी मुद्रित तथा अमुद्रित सामग्री, अन्य प्रकार की सामग्री भी लाइब्रेरी में मिलती है। इनमें प्रमुख है जैसे स्टैंडर्ड्स, आईएसओ, जैसे आईएसओ की हम बात करते हैं तो वो स्टैंडर्ड्स हैं, पेटेंट्स हैं। पेटेंट्स में 20 साल उसमें कुछ रजिस्ट्रेशन होता है, काफ़ी उसका प्रोसेस कठिन होता है जिसमें कि कोई भी रिसर्च, कोई यूनिक वर्क जिसमें कि किसी ने पीछे के किसी काम की कॉपी नहीं है, किसी का ओरिजिनल काम जो है उसको पेटेंट किया जाता है, उसका रजिस्ट्रेशन कराया जाता है। जैसे भारत में अगर किसी ने कराया तो वो 20 साल के लिए भारत में उसका अधिकार रहेगा। बाकी दूसरे देश में अगर आपको कराना है उसको पेटेंट्स को रजिस्ट्रेशन, तो आपको वहाँ पे रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है और इसका टाइम 20 साल होता है एक रजिस्ट्रेशन का। पैम्पलेट्स हैं, लघु शोध प्रबंध तथा शोध प्रबंध, डिजर्टेशन एंड थीसिस जिसको कहते हैं, तो यह उच्च शिक्षा में इसका ज़्यादा उपयोग होता है। जैसे कि हायर एजुकेशन में आप एमए में डिजर्टेशन लिखा जाता है या M Phil, P H D, P H D में थीसिस लोग लिखते हैं, तो उसमें आपका जो भी रिसर्च है उसको वो भी लाइब्रेरी का एक इंपॉर्टेंट हिस्सा होता है। और आजकल डिजर्टेशन थीसिस भी ऑनलाइन उपलब्ध है, यानी ई फॉर्मेट में। तो एक ईटीडी यानी इलेक्ट्रॉनिक थीसिस एंड डिजर्टेशन करके भी एक उसके ग्रुप है जिस पे बहुत सारे कॉन्फ्रेंसेज और इस तरह के प्रोग्राम होते रहते हैं, आप उसको सर्च कर सकते हैं। रिपोर्ट्स, जैसे रिपोर्ट्स भी बहुत तरह की रिपोर्ट्स आती हैं, एनुअल रिपोर्ट्स है, स्टेटस रिपोर्ट है, किसी ऑर्गेनाइजेशन का जैसे क्वार्टरली रिपोर्ट आ रही है या मंथली रिपोर्ट आ रही है, तो वो उस रिपोर्ट में बेसिकली कि जो जो इवेंट्स हुए, जो घटनाएँ हुई या जो जो प्रोग्राम हुए, जो अचीवमेंट्स हैं, वो सारी उस रिपोर्ट्स के अंतर्गत आती हैं। अब रिपोर्ट्स भी कई तरह के होते हैं, जैसे कि फाइनेंशियल रिपोर्ट है, जैसे इंडिया का एनुअल रिपोर्ट आ रहा है, या ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे देखें जैसे एनआईएस में भी अगर आप देखेंगे तो उनका भी एनुअल रिपोर्ट या सिक्स मंथली रिपोर्ट आती है, और जिसमें कि उनके पूरे साल का उन्होंने क्या-क्या काम किया, किस तरह के इवेंट करवाए, किस तरह के प्रोग्राम हुए, वो सारी चीज़ें आपको वहाँ पे पूरा स्टेटिस्टिक्स मिलता है। ऐसे ही मानचित्र यानी मैप, ये भी एक रिसोर्स होता है। और आजकल तो ई गूगल मैप भी आपको पता है कि ऑनलाइन मैप्स भी तरह तरह के उपलब्ध हैं। तो ऐसे ही लाइब्रेरी में मानचित्र का भी कलेक्शन होता है और मानचित्र भी कई तरह के हैं। जैसे फिजिकल मानचित्र एक पॉलिटिकल होता है और एक ज्योग्राफिकल भी है। तो जिसमें कि आपको जियोग्राफिकली क्या, कहाँ पे क्या समुद्र एरिया कितना है, कितना ग्रीन एरिया है, जंगल कितना है, कितने पे लोग रह रहे हैं, पानी कितना है, ये सारी इंफॉर्मेशन आपको मानचित्र पे भी मिलती है, या ग्लोब, एटलस, ये सब आपने सुना होगा इन सब के नाम। और इमेजेस, तो रेखा चित्र जिसको कहते हैं, ये सब पार्ट लाइब्रेरी कलेक्शन का पार्ट होता है। अब प्रश्न उठता है कि पुस्तकालय सामग्री के व्यवस्थापन की आवश्यकता क्यों हमें आवश्यकता है कि हम लाइब्रेरी में जो भी सामग्री है उसको हम ऑर्गेनाइज करें या उसको व्यवस्थित रखें।
तो उसके कुछ कारण हैं जो कि पुस्तकालय सामग्री के व्यवस्थापन की आवश्यकता निम्नलिखित कारणों से होती है। पहला तो पाठक सामग्री को अधिक से अधिक प्रकार से खोजने में सक्षम हो कि अगर लाइब्रेरी ने व्यवस्थित नहीं किया, उस कोई किताब हमने खरीदी और उसको हमने कैटलॉग नहीं किया, उसको क्लासीफाई नहीं किया, तो हमारा यूजर कैसे वहाँ तक पहुँच पाएगा उस किताब तक। तो पाठ्य सामग्री को सबसे मैक्स कितना ज़्यादा से ज़्यादा यूज उसका हो, उसके लिए हमको उसको व्यवस्थित यानी कैटेगराइज, उसको हमको क्लासीफाई, ये सारा काम करना होता है। और दूसरा कि जो भी आपके संसाधन यानी जो भी रिसोर्सेज है उनका प्रदर्शन हो के सके, क्योंकि अगर वो आपने उनको क्लासीफाई कर दिया, कैटेगराइज कर दिया, तो वो, वो दिखते हैं, लोग प्रदर्शित होते हैं कि ये ये नए, जैसे नए लाइब्रेरी में लोग डिस्प्ले पे लगा देते हैं कि ये नए अराइवल्स आए हैं, नई किताबें हमारे लाइब्रेरी में जो ऐड हुई हैं इनका क्या है। या आजकल ई माध्यम से कि ईमेल से भी आप लिस्ट हम लोग भेज देते हैं अपने यूजर्स को कि ये ये रिसोर्सेज हमारी लाइब्रेरी में ऐड ऐड हुए हैं। फिर भौतिक, बौद्धिक यानी फिजिकल और इंटेलेक्चुअल और समय की रुकावटों को भी कम किया जाता है, क्योंकि अब जैसे रंगनाथन जी ने save the time of users की बात की, तो वो अगर हम ऑर्गेनाइज नहीं करेंगे लाइब्रेरी के जितने भी संसाधन हैं, तो उससे एक तरह से फिजिकल और इंटेलेक्चुअल जो हमारी बाधाएं हैं वो बढ़ जाएंगी। लेकिन अगर हम उसको ऑर्गेनाइज करते हैं तो इस तरह के जितने भी हर्डल्स या रुकावटें हैं उनको कम किया जा सकता है। ग्रंथालय सामग्री के व्यवस्थापन का उद्देश्य, अब पर्पज क्या है, क्यों हमें ज़रूरी है कि हम ग्रंथालय सामग्री को ऑर्गेनाइज करें या कैटेगराइज करें, उसके क्यों उसकी आवश्यकता हमको पड़ती है। अगर इसकी बात किया जाए तो पुस्तकालय सामग्री का व्यवस्थापन जो है निम्न उद्देश्य के लिए किया जाता है। पहला तो सामग्री के उपयुक्त स्थान को सुनिश्चित करने के लिए, क्योंकि हर सामग्री या जो भी मटेरियल उसका एक अपना स्थान होता है, अपनी एक जगह होती है, एक लोकेशन होता है। तो अगर क्लासिफिकेशन होता है कि किसी भी किताब का, तो उसकी एक जगह निश्चित हो जाती है कि वो किताब वहीं पे मिलेगी। और दूसरा कि जो हमारे यूजर्स हैं उनको वहाँ तक पहुँचने में भी कि उनको सरलता रहे, उनको आसानी रहे कि वो वहाँ तक पहुँच सके, क्योंकि आजकल लाइब्रेरी में ओपन एक्सेस यानी ओपन कोई भी यूजर लाइब्रेरी में आता है, वो कैटलॉग सर्च करता है और सीधे वो शेल्फ तक चला जाता है और वो किताबों को ढूंढ सकता है। सामग्री के प्रभावी उपयोग में वृद्धि के लिए, क्योंकि अगर एक्सेस है, अगर वो आसानी से कोई भी सामग्री हमें मिल जाएगी तो उसका निश्चित रूप से उपयोग भी बढ़ेगा। नहीं तो कोई भी यूजर अगर लाइब्रेरी में जाता है और कोई सामग्री ढूंढ रहा है, एक बार या दो बार वो प्रयास करेगा, उसके बाद अगर नहीं मिलेगा तो वो कभी नहीं जाएगा लाइब्रेरी में। तो ये एक जनरल टेंडेंसी होती है। तो इसीलिए कि सामग्री का जितना प्रभाव उपयोगी हो सके उसके लिए उसको कैटेगराइज या उसको व्यवस्थित किया जाता है।
और सबसे जो महत्वपूर्ण चीज़ है कि पाठकों को ग्रंथालय के प्रति आकर्षित करने के लिए, अगर लाइब्रेरी व्यवस्थित नहीं है, अव्यवस्थित है, उसमें सारे मटेरियल हमारे इधर उधर पड़े हैं, तो कोई भी पाठक वहाँ आना पसंद नहीं करेगा, क्योंकि किसी सबको वही चीज़ें चाहिए कि जो तुरंत मांगे और तुरंत मिल जाए। तो ये सारे उद्देश्य हैं कि लाइब्रेरी को ऑर्गेनाइज करने के लिए। धन्यवाद।